याँपर से को नहीं बनाने वाला हूँ आप लोगों के लिए कि अगर आप YouTube यह पर जाना चाते हैं तो बेस्ट प्लेटवार्म क्या होगा आपके लिए और क्या आपको इन फ्यूचर उसके रिटेन में मिलेगा आकर आप TikTok या फिर YouTube पर जो है अपनी मैनत या फिर अपना टैलेंट सो करते हो तो कि बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है आप लोगों के लिए यह जानना कि जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप अपना टाइम अपनी मैनत दे रहे हो अपना समय दे रहे हो वो प्लेटफॉर् पर उनको एक्चुली मैं नहीं पता कि उनका फ्यूचर क्या है वो ऐसा क्यों कर रहे है तो आज यह वीडियो देखने के बाद आपको सिंप्लिफाय बिल्कुल कर दूँगा मैं एकदम एक्स्प्लेइन करके अच्छा से बता दूँगा कि आपको TikTok क्यों जोइन करना चाहि करती है अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि एक TikToker को या फिर एक यूट्यूबर को किसको जाधा मैनत करनी पड़ती है तो यहां पर सिंपल सा जवाब है कि अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपको बहुत जाधा मैनत करनी पड़ेगी उसका सिंपल सा यूट्यूब चैनल चलाते हो तो आपको पता होगा कि बहुत सारी दिक्रतियों होती हैं जैसे कि कंटेंट ढूंड़ना कौन सा टॉपिक सिलेक्ट करना उसके बाद वीडियो क्रियेट करना फिर उसे SEO करना अपलोड करना तो मतलब बहुत सारी चीज़े होती हैं जब कि टिक टॉक में ऐसा बिलकुल भी नहीं है वहाँ पर कंटेंट नाम की चीज़ तो बहुत कम है और वहाँ पर आप जैसे देख रोगे कि वीडियो बनाए उसमें लिपसिंग किया और वहाँ पर आप अपलोड कर सकते हो या फिर अगर आप एक अच्छा कंटेंट दे भी रहे हो तो भी वहाँ पर उतनी मेहनत नहीं ह अगर आपको यूट्यूबर बनना है तो आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी या फिर अगर आप टिक टॉक पर जाना चाहते हैं तो भी आप जा सकते हैं बढ़ हां मेहनत आपको ज्यादा यूट्यूबर ही करनी पड़ेगी अब बात कर लेते हैं एक ऐसी चीज़ की जो बहुत ज़ता important है और वो यह है कि आपकी category क्या है क्योंकि अगर आप TikTok को notice कर रहा हो तो TikTok पर आपने एक चीज़ देखी होगी कि TikTok पर सिर्फ दो ही तरह के content होते हैं पहला entertainment content और second जो की kachra content होता है TikTok में सर्फ दो तरह के content ही आपको देखने को मिलेंगे बट YouTube एक ऐसा platform है जहाँ पर आपको entertainment से लेकर educational तक के जो content है वो देखने को मिलेंगे हर एक category बाइस में आपको लाखों वीडियो मिल जाएंगी और YouTube एक ऐसा platform है जहाँ पर आप हर चीज़ सो कर सकते हो हो सकता है आपको पास कुछ भी talent हो आप वो सो कर सकते हो बट TikTok एक ऐसा platform है जहाँ पर अगर आपको एक brand value create करने या फिर आगे चलके आप अपने future में कुछ बनने की सोच रहे हैं या फिर अगर आप future अच्छा करना चाते हो तो वहाँ पर मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि जो लोग acting में गये हैं या फिर acting हो गया dancing हो गया कुछ इस तरह के talent को वहाँ पर responses मिलते हैं बाकी सारे talent दबे रह जाते हैं तो मेरे कहास अगर आप अपने talent को उभारना चाहते हो तो YouTube एक best platform है क्योंकि यहाँ पर आपको कोई time limit नहीं होती कई सारे talent ऐसे होते हैं कई सारे topic content ऐसे होते हैं यहाँ पर आपको video लंबा बनाना होता है इसलिए YouTube यहाँ पर भी best है और अब आपको देखना है क्या आपका topic क्या आपका content क्या उससा आप से आप सब्सक्राइब कर सकते हो क्या आपको TikTok के साथ जाना है या फिर YouTube के साथ जाना है एक चीज़ बहुत जादा लोगों के मन में चलती है वो यह है कि TikTok पे कुछ ऐसी hype हो गई है कुछ ऐसा दिखावा हो गया TikTok लोगों को लगता है कि हम TikTok पे वीडियो जालेंगे उसका star बन जाएंगे और फिर हमें movies मिलने लगेंगे series मिलने लगेंगे पर ऐसा actually में नहीं है मैं आपको बताऊं कि YouTube ने भ जाते हो like technical guruji हो गए तो आप देख सकते हो हर एक category में आपको एक master मिल जाएगा चाहे वो cooking category हो मनलब हर एक category में आपको कोई नों को एक master मिल जाएगा जिसकी brand value एक TikTok के सबसे बड़े start से भी बहुत जादा है तो आपको यह चीज़ बहुत ध्यान देनी होगी कि end the end जो resultant है वो YouTube पर जादा है YouTube पर जो brand value है बहुत जादा है so guys अब एक last चीज़ में आपको बताने वाला हूं वो बहुत धा important है वो यह है कि पैसा actually में जब भी हम कभी काम करते हैं चाहिए वो online औ offline हम कहीं पर भी अपना समय देते हैं तो हम expect करते हैं कि हम उसके बदले कुछ amount मिले कुछ ना कुछ मिलना चाहिए तो यहां पर बात करने हैं पैसे की तो जैसे कि आप सबी लोगों को पता होगा कि TikTok एक ऐसा platform है जो अभी तक monetize नहीं है नहीं TikTok का कोई monetize platform अभी तक launch किया है तो इसमें होता क्या है कि जब भी आप वीडियो पनाते हो आपको कितने भी likes मिल ज प्रचन है और YouTube का खुद का एक adsense platform है जो कि monetization प्रवाइड करता है आपकी वीडियो को आपके चैनल को जिससे आपकी अरनी होनी ही होनी है अगर आपकी वीडियो पर views आ रहे है जो कि TikTok पे ऐसा बिलकुल भी नहीं है TikTok पे आपको dependent होना पड़ता है एक brand की उपर और brand value जो है इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो किसी brand को जो भी product promotion किया जा रहा है उसे purchase करें जबकि YouTube पे होता ही है YouTube पे जो audience है वो mature audience है जिसकी वज़े से brands को भी पता है कि यहाँ पर उनका जो service है वो ज़्यादा sale होगी या फिर उनका जो product है वो ज़्यादा sale होगा इस वज़े से brand value YouTube मे बहुत जादा है और आपको जो वीडियो में जो भी आपको sponsorship मिलते है या फिर जो भी आप brand collaboration करते हैं उसमें ज्यादा amount मिलता है compared to TikTok इसके लावा आप monetization जैसे मैंने आपको होता है वो यह है कि TikTok में आपने देखा होगा जो भी बहुत बड़े superstar बने या फिर आपको लग रहा होगा कि इन्होंने TikTok से बहुत ज़्यादा पैसे कमा लिए तो आप यह चीर note करना कि वो एक ही category है वो है acting या फिर dance category यह दो category के उपर है TikTok पे जो भी बंदे हैं उन्होंने नाम कम आया है पर अगर आप YouTube पे compare करता हो तो आप देखो कि चाहे वो vlogging हो चाहे वो tech हो चाहे वो cooking हो चाहे वो makeup tutorials हो या फिर चाहे वो comedy हो roasting हो आपको हर एक field में एक master मिल जाएगा जिसकी brand value बहुत जादा है अगर आप देखो तो अगर आप TikTok पे कोई tech videos दालते हो उसकी कोई value नही की वीडियो जालते हो तो हो सकता है आपको views वहाँ पर मिल जाए पर तो उसका कोई मतलब नहीं है जबकि YouTube पर आप देखो तो YouTube fan face तक में बुलाता है ऐसे creators को जो cooking पे वीडियो बनाते हैं, makeup tutorials बनाते हैं, technical guruj जो आप जानते हो, tech videos बनाके कहां तक जा चुके हैं, तो YouTube अग YouTube कभी भी गलत चीज को promote नहीं करता है, 2016-2017 में ऐसा होता था कि बहुत सारा cringe, बहुत सारा कचरा YouTube पर आपको देखने को मिलता था, आपको trending page पर भी आपको बहुत सारा कचरा देखने को मिलता था, बट YouTube ने आप वह सारी चीजे filter करना शुरू कर दिया है, और अब आप पूचना है कि actually मैं आपको कहां पर जाना है अगर आप एक online platform पर आना चाहते हो, वो TikTok है या फिर YouTube है, यहां पर ये video मैं खतम करता हूँ, उमीद करता हूँ, आपको सारी चीजे clear हो गए होगे कि आपको TikTok जोइन करना या फिर YouTube, और इसके लाबा अगर आपको कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेलो डिपकेसर दबा देना ताकि आपको डिपकेसर मिलते हैं हमारी आने में एक नहीं वीडियो का